Welcome to RB Vlogs for everything. Please watch and subscribe, like and share to improve our creativity. Let's start.
Ahmednagar का फकीर जवाहर अली नाम से अपने शिष्यों के साथ राहाता आया और वीरभद्र मंदिर के पास बाखल, विशाल कमरे में ठहरा। फकीर विद्वान था, पूरी कुरान दोहरा सकता था और मीठी ज़ुबान का था। गाँव के बहुत से धार्मिक और धर्मनिष्ठ लोग उनके पास आए और उनका आदर करने लगे। लोगों की मदद से उन्होंने वीरभद्र मंदिर के पास एक ईदगाह, एक दीवार जिसके सामने मुसलमान ईदगाह के दिन प्रार्थना करते हैं, का निर्माण शुरू किया। इसी बात को लेकर कुछ झगड़ा हुआ, जिसके कारण जौहर अली को राहाता छोड़ना पड़ा। फिर वे शिरडी आ गए और बाबा के साथ मस्जिद में रहने लगे। लोग उनकी मीठी बातों के कायल हो गए और वे बाबा को अपना शिष्य कहने लगे। बाबा ने कोई आपत्ति नहीं की और अपना चेला बनने को तैयार हो गए। तब गुरु और चेला दोनों ने राहाता लौटने और वहाँ रहने का फैसला किया। गुरु गुरु कभी अपने शिष्य का मूल्य नहीं जानते थे, लेकिन शिष्य गुरु के दोषों को जानता था, फिर भी उसने अपने कर्तव्यों का ध्यानपूर्वक पालन करते हुए कभी उसका अनादर नहीं किया। यहाँ तक कि उन्होंने विभिन्न प्रकार से गुरु की सेवा भी की। वे बीच बीच में शिरडी आते जाते थे, लेकिन उनका मुख्य प्रवास राहाता में ही था। शिरडी में बाबा के प्रेमी भक्तों को ये पसंद नहीं था कि बाबा उनसे राहाता में दूर रहें। इसलिए वे बाबा को वापस शिरडी लाने के लिए एक प्रतिनियुक्ति पर गए। जब वे ईदगाह के पास बाबा से मिले और बताया कि वे किस उद्देश्य से आए हैं, तो बाबा ने उनसे कहा कि फकीर एक गुस्सैल व्यक्ति था, वो उसे नहीं छोड़ेगा और फकीर के लौटने से पहले उन्हें उसके बिना शिरडी लौट जाना चाहिए। डॉट। जब वे इस प्रकार बात कर रहे थे, फकीर आ गया और अपने शिष्य को दूर ले जाने की कोशिश करने पर उन पर बहुत क्रोधित हुआ। कुछ चर्चा और तकरार हुई और अंत में यह निर्णय लिया गया कि गुरु और चेला दोनों को शिरडी लौट जाना चाहिए, और इसलिए वे लौट आए और शिरडी में रहने लगे। लेकिन कुछ दिनों के बाद देवीदास द्वारा गुरु की परीक्षा ली गई और वे उसमें कमी पाए गए। बारात लेकर बाबा के शिरडी आने के बारह वर्ष पूर्व लगभग दस या ग्यारह वर्ष की आयु का ये देवीदास शिरडी आया और मारुति मंदिर में रहने लगा। देवीदास के सुंदर चेहरे और चमकदार आंखें थीं और वे वैराग्य के अवतार और ज्ञानी थे। कई लोग जैसे तात्या कोटे, काशीनाथ और अन्य लोग उन्हें अपना गुरु मानते थे। वे जवाहर अली को उनकी उपस्थिति में ले आए और उसके बाद हुई चर्चा में जौहर बुरी तरह से घायल हो गया और शिरडी से भाग गया। वे बीजापुर गए और कई वर्षों के बाद शिरडी लौटे और साईं बाबा के सामने खुद को प्रणाम किया। ये भ्रम कि वे गुरु थे और साईं बाबा उनके चेला थे, दूर हो गया और जैसे ही उन्होंने पश्चाताप किया, साईं बाबा ने उनके साथ सम्मानपूर्वक व्यवहार किया। इस मामले में साईं बाबा ने वास्तविक आचरण से दिखाया कि किस तरह किसी को अहंकार से छुटकारा पाना चाहिए और उच्चतम अंत अर्थात आत्म साक्षात्कार प्राप्त करने के लिए एक शिष्य के कर्तव्यों का पालन करना चाहिए। ये कहानी यहाँ महालसापति बाबा के एक महान भक्त द्वारा दिए गए संस्करण के अनुसार बताई गई है।
Please subscribe, like and share. RB Vlogs for everything. Follow on blog, Facebook and Instagram for help us to improve our creativity.